महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले ने बॉलीवुड एक्टर अमिताभ बच्चन और अक्षय कुमार की पेट्रोल डीजल के दामों पर चुप्पी को लेकर सवाल उठाया है। उन्होंने कहा है कि पूर्व की यूपीए सरकार के समय ये एक्टर बार बार इस पर बोलते थे, लेकिन अब चुप है। ऐसे में इनकी फ़िल्मों की शूटिंग राज्य में रोकी जाएगी। पटोले के बयान पर भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि पटोले सिर्फ़ पब्लिसिटी के लिए ऐसी बात कर रहे हैं, कोई किसी को शूटिंग करने से नहीं रोक सकता है। महाराष्ट्र कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने गुरुवार को कहा है कि देश में पेट्रोल डीजल के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। मनमोहन सिंह की सरकार में कच्चे तेल के दाम ज़्यादा होने के बाद भी आम आदमी को तेल कम दाम में मिले, इसकी कोशिश सरकार करती थी। उस समय अमिताभ बच्चन, अक्षय कुमार ने ट्वीट किए थे और पाँच से दस रुपए में पेट्रोल डीजल मिलने की मांग की थी, लेकिन आज बहुत ज़्यादा दाम होने पर भी वो चुप बैठे हैं। आज ये लोग ट्वीट नहीं कर रहे हैं, क्या उन पर मोदी सरकार का दबाव है? मैं कहना चाहता हूँ कि जो सितारे दबाव में लोगों से मिले प्यार का इस्तेमाल करते हो, उनकी फ़िल्में महाराष्ट्र में नहीं देखी जाएँगी और राज्य में उनकी फ़िल्मों की शूटिंग भी नहीं होगी।
आज जो देश में डीजल और पेट्रोल और गैस के दाम बढ़ते जा रहे हैं, आम आदमी का जीना दूभर हो गया है। मुझे याद है कि मनमोहन सिंह साहब की सरकार थी, तब इंटरनेशनल बाजार में कच्चे तेल के दाम ज्यादा होने के बाद भी मनमोहन सिंह साहब ने आम आदमी को वो कम दाम में मिले, इसकी कोशिश की गई थी। लेकिन उस समय में अमिताभ बच्चन जी हो, अक्षय कुमार जी हो, उन लोगों ने ट्वीट किया था और और पाँच और दस रुपए में डीजल और पेट्रोल मिलना चाहिए, ऐसी मांग की थी। क्या आज इंटरनेशनल बाजार में कच्चे तेल के दाम क्या है, अमिताभ बच्चन जी और अक्षय कुमार को मालूम नहीं। आज आ, आज जो महंगाई जिस तरह से बढ़ाते जा रहे हैं, मोदी सरकार बढ़ाते जा रही है, आज क्यों नहीं ट्वीट कर रहे? क्या मोदी सरकार का, बीजेपी का दबाव उनके ऊपर है? आपकी लोकप्रियता जो है, लोग पैसे देकर आपको टिकट लेकर आपको देखते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में अब ऐसे लोगों को जो दबाव में लोगों के प्यार को इस तरह से आ, उसको आ, वो आ, इस्तेमाल करते हो, ऐसे लोगों की पिक्चर महाराष्ट्र में कभी देखी नहीं जाएंगी, शूटिंग भी नहीं होगा। अमिताभ जी, अक्षय कुमार जी, ये हमारी धमकी नहीं है, हम लोकतंत्र की बात करते हैं और लोकतंत्र में आप लोग जो हो वो जनता के आइडल हो और आपकी जवाबदारी बनती है कि जो जनता पे अन्याय हो उसकी आवाज आपको उठाना है।
पटोले के इस बयान को लेकर भाजपा नेताओं ने उन पर जवाबी हमला बोला है। देवेंद्र फडणवीस के अलावा भारतीय जनता पार्टी प्रवक्ता राम कदम ने इस पर कहा है कि देश के प्रतिभावान और सम्मानित कलाकार अमिताभ बच्चन और अक्षय कुमार को कांग्रेस के नेता दिन दहाड़े धमकी दे रहे हैं। क्या देश हित में ट्वीट करना अपराध हो सकता है? कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।